आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। इस चैनल में मैं जो वीडियोस बना रहा हूँ वो साधकों को ध्यान में रख के बना रहा हूँ कि उनको Sadhana में जो भी जानकारियाँ आवश्यक हों वो उनको मिलें, जिससे कि एक निर्णय लेने में उन, उन आसानी रहे और क्या चीज़ हमको करनी चाहिए, क्या चीज़ छोड़नी चाहिए, ये बहुत आवश्यक होता है। तो इसमें जितने भी मैं वीडियो बनाए हैं, प्रत्येक वीडियो को देखना है और पूरे पूरा वीडियोस को देखने हैं। केवल एक वीडियो दो वीडियो देख के और ये पूरा एक दिमाग में एक दृष्टि विकसित नहीं हो पाएगी कि पूरी Sadhana का उसका क्षेत्र क्या होता है और कहाँ तक हमको जानने की आवश्यकता होती है। जितनी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ मिल रही है बहुत ही कहना चाहिए बिल्कुल सिलेक्टेड आपको जानकारियाँ मैं जाने के देने का प्रयास है, क्योंकि बहुत सारी जानकारियाँ ऐसी भी आपको मिल जाएंगी जो कि सही नहीं होती हैं, गलत होती हैं और गलत दिशा में भी ले जाती हैं। एकदम ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलें, इस वजह से मैं ये प्रयास कर रहा हूँ। और इसमें मैं आप देखिएगा कि मैंने जो वेदों के ऊपर से, वेदों में से और वेदों की संहिताओं में से मैं डायरेक्टली आपको साधनाएं बताने के प्रयास कर रहा हूँ। वो इसलिए कि उनकी शुद्धता जो है बरकरार रहे, शुद्धता में कोई कमी ना आए और जिससे कि रिजल्ट्स भी अच्छे मिलेंगे। अगर शुद्ध चीज़ें हैं और शुद्ध आपको मंत्र वगैरह मिल रहे हैं, सारी चीज़ें विधियाँ वगैरह मिल रही हैं, तो उसमें कोई गुंजाइश नहीं रहती कि भटकने का खतरा नहीं रहता। बाकी तो अपना कर्म और अपना भाग्य और अपना एफर्ट और डेडिकेशन वो तो सब रहता ही है। तो इसमें जो भी मैं आपको बता रहा हूँ, ये इस जो जो ये वीडियो है इसका जो टाइटल है ये Vedic Havan Vidhi भाग तीन, अनिष्ट विघ्न निवारण सुख शांति प्राप्ति Atharvaveda Samhita. तो इसको जो है जो मैंने एक प्लेलिस्ट में डाला हुआ है Vedic Havan Vidhi के नाम से, आपको अभी जो ये चूँकि भाग तीन है, इसके अलावा और भी आगे आएंगे तो आपको Vedic Havan Vidhi के में मिलेंगे आपको। तो वो मेन बात ये जो सीरीज़ है ये Vedic Havan Vidhi वाली बनाने का मेरा जो एम है, लक्ष्य है, वो ये है कि साधकों के सामने बिल्कुल शॉर्ट में जो दस से पंद्रह मिनट के अंदर में मतलब ऐसी साधन जो हवन विधियां हैं वो मिल जाएं जो कि वेदों से सीधे निकाली गई हों, वेद मंत्रों के जो डायरेक्टली वेद संहिताओं से लिए गए हों। उसका कारण यह है कि कई बार जो होता है साधकों को ऐसा होता है कि समय नहीं मिल रहा है, तो कुछ ना कुछ कंटिन्यूटी मेंटेन रहनी चाहिए, तो छोटा सा पंद्रह मिनट का समय तो मिल ही जाएगा, उसमें इसको करते रहना चाहिए। और इस तरीके के जो होते हैं वो कंटिन्यूटी मेंटेन रहती है, तो एक फ़ायदा ये होता है कि जो मूल साधनाएं हो रही हैं उसमें भी सपोर्ट करती हैं ये साधनाएं।
और कभी मान लीजिए मूल साधना नहीं भी कोई कर पा रहा हो किसी वजह से, तो उसको अपना ये भी साधना करने से भी उसको जो है एकदम से एनर्जी डिप नहीं करती, नीचे नहीं गिरती है। अगर साधनाओं में लगातार हम साधनाएं कर रहे हैं और फिर बीच में अगर दो तीन दिन ब्रेक कर दें तो एनर्जी गिरावट आ जाती है। ये एक साधना का आपको मैं पॉइंट बता रहा हूँ और इसको बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में ज़रूर रखना है। तो कंटिन्यूटी मेंटेन जहाँ तक हो सके रखनी है। और वो डिप ना भी आए किसी वजह से अगर नहीं कर पा रहे हैं तो ये छोटी छोटी विधियाँ जो हैं इनको करना है। ये छोटी ज़रूर है लेकिन है बहुत गंभीर, और जब जो करेगा उसको अनुभव उसको होने लग जाएगा कि ये क्या मतलब मैं बता रहा हूँ उस चीज़ का। दूसरा है कि जितनी भी साधना पक्ष में मैंने साधनाएं दी हुई हैं उनको देखना चाहिए और उनमें से जो भी अगर कुछ साधनाएं करने की इच्छा है कि क्या करना है तो अपना खुद एक सिलेक्ट करके कि मुझे ये कर सकता हूँ मैं, ये करना चाहिए मुझे अपनी आवश्यकता के अनुसार, उसको देखे जो भी साधना अगर करी जा रही हो तो उसको उसमें से मूल, उसको मूल साधना के रूप में मान के कि कुछ ऐसे मंत्र हैं, कुछ सूक्त हैं जिनको कि उनको डेली अभ्यास करना है, डेली उनको पाठ करना है, जो भी करना है तो वो करना है, वो मूल हो गया। उसके भी ये सपोर्ट में काम करेंगी सारी हवन विधियाँ। ये मैंने किसी एक वीडियो में बताया है कि सपोर्ट सिस्टम ज़रूर हमारे पास होना चाहिए, इसके प्रत्येक साधक के पास में, कि कई तरीके के उसके मतलब मंत्रों का इसका संग्रह उसके पास ऐसा होना चाहिए जो कि बहुत ही कीमती मंत्र हों, इम्पोर्टेंट मंत्र हों, आवश्यक मंत्र हों और शुद्ध मंत्र हों, और उनका समुचित ठीक से उपयोग कर पाए तो वो आगा आसानी से ऊपर जा सकता है। सिंगल मंत्र के ऊपर या सिंगल चीज़ों के ऊपर में निर्भर रहने से कई बार जो होता है बहुत दिक्कतें भी आ जाती हैं और उसमें मतलब साधना में सफलता मिलने का जो है चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए ये मैं बैकग्राउंड के रूप में बता रहा हूँ इस जो ये वीडियो है। तो इसके बारे में आपको पहले बताऊंगा कि ये जो है वीडियो का टाइटल है Vedic Havan Vidhi भाग तीन, अनिष्ट विघ्न निवारण, सुख शांति प्राप्ति, Atharvaveda Samhita था। तो इसमें मैं Atharvaveda Samhita में एक सूक्त है उसको आपको बताने जा रहा हूँ, और उस सूक्त में जो है जो कुछ मंत्र हैं उनको मैं एक पहले आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। इसमें टोटल छः मंत्र हैं और उन छः में से जो पहला मंत्र है उसका मैं आपको बता रहा हूँ कि उसका मतलब क्या है। इसका मतलब यह है कि जो सत्य के अधिपति हैं वो हमें शांति प्रदान करें, जो श्रेष्ठ कर्म करने वाले जो देवता हैं वो हमें शांति प्रदान करें, हमारे जो पितरगण हैं वो भी हमारी प्रार्थना सुने और हमें शांति प्रदान करें।
और दूसरे मंत्र में है, समस्त देवगण हमें शांति प्रदान करें। और सद्बुद्धि देने वाली जो देवी हैं, सरस्वती देवी, वो भी हमें शांति प्रदान करें। और जितने यज्ञ करता हैं, दान दाता हैं, इस पृथ्वी लोक में, द्युलोक में और जल में जितने देवता हैं, वो सब हमें शांति प्रदान करें। अगले मंत्र में है, जो अज देव है वो हमारा कल्याण करें, समुद्र देव हमें शांति प्रदान करें, और देव, जितने भी और देवता हैं वो भी हमको शांति प्रदान करें। अगले मंत्र में है, जितने भी आदित्य गण हैं, वसुगण हैं, रुद्रगण हैं, वो हमारी जो प्रार्थना है उनको ग्रहण करें। और जो भी द्युलोक में, पृथ्वीलोक में और स्वर्गलोक में जितने भी देवतागण हैं या और भी जो देवतागण हैं, वह सब हमारी स्तुतियों को स्वीकार करें। इम्पोर्टेंट मंत्र है ये। इसके बाद अगला मंत्र है, उसमें है कि जो भी देवताओं, जो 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 भी देवता हैं, जो पूज्य हैं और जिनके जो देवी दे, जो देवता लोग जिन देवता की भी पूजा करते हैं, ऐसे जो देवता हैं वो ऋतज्ञ देव जो हैं, वो हमें प्रसन्न होकर हमें यशस्वी पुत्र प्रदान करें और हमारा पालन पोषण और कल्याण करें। और अंतिम मंत्र जो है उसमें यह है कि जो मित्रा वरुण देवता और अग्निदेव देव अग्नि देवता, इनसे प्रार्थना करी गई कि हमारे लिए सब कुछ शांतिप्रद हो। और उनसे प्रार्थना करी गई है कि वो हमारे सभी दुखों को दूर करें और सुखों को हमारे जीवन में लाएं, उनकी तरफ हमारा मार्ग प्रशस्त करें। और उनसे प्रार्थना करी गई है कि वो हमको संसारिक वैभव पर दें और हमको प्रतिष्ठा प्रदान करें। और हम सब के आश्रय जो देने वाले द्युलोक है उसको नमस्कार करते हैं, प्रणाम करते हैं। तो ये जो मैंने बताया कि ये जो छह मंत्र हैं, इन मंत्रों को जो है इनका पाठ करना चाहिए। पहले मैं बता दूं ये सूक्त मिलेगा कहाँ। ये सूक्त मिलेगा आपको Atharvaveda Samhita में, चैप्टर नंबर नाइनटीन, उन्नीस, और इस सूक्त का नंबर है ग्यारह। इसके जो ऋषि हैं वो ब्रह्मा हैं, देवता जो है मंत्रोक्त हैं और छंद जो है त्रिष्टुप है। तो इसमें क्या है कि अपने आसन पे बैठ जाना है अपने पूजा स्थान में, और उसके बाद में जो है इन मंत्रों को एक बार पूरा पढ़ लेना है, मंत्र और मीनिंग सहित। और उसके बाद अब बगल में हवन कुंड रखना है। हवन कुंड में जो प्रत्येक मंत्र हैं उसके बाद स्वाहा लगा के आहुतियाँ दे देनी है। तो टोटल छः आहुति हो जाएंगी इसमें। इसमें ज़्यादा समय लगेगा नहीं क्योंकि छः मंत्र है विद मीनिंग और हवन मिला के बोले पंद्रह मिनट में पूरा हो जाएगा।
अब ये जो है अपने कहना चाहिए कि अपने लिस्ट में रख लेना चाहिए कि हमारे हवन जो वैदिक हवन विधियों वाले जो प्लेलिस्ट है उसमें ये हवन विधियाँ जो हैं हमको पता चली हैं और उनको टाइम टू टाइम करते रहना चाहिए। और इसमें जितनी विधियाँ मैं दे रहा हूँ इन सारी विधियों को एक एक करके करते रहने से बहुत अच्छा लाभ होता है। और जैसे एक बार कर लिया फिर रिपीट कर लिया, साइकिल इस तरीके से चल सकता है। इसके अलावा जो है मैंने मतलब जो मेन जो साधना कोर्स है अपना उसको सिलेक्ट कर लेना चाहिए कि क्या करना है। उसमें मैंने बताया कि सब ये जो ये वैदिक हवन विधियाँ हैं ये उसमें सपोर्ट करेंगी। साधना पक्ष भाग चार वैदिक सुरक्षा सूक्त ये है वीडियो नंबर सेवेंटी एट, ये इंपॉर्टेंट है, इसको अपनी दैनिक साधना में रखना चाहिए। इसके पहले एक मैंने जो एक वीडियो बनाया है उसका नंबर मुझे याद नहीं आ रहा है, वो है नक्षत्र साधना वाला, शायद वन देख लीजिएगा, मुझे याद नहीं आ रहा नंबर, वन थर्टी टू के आसपास होना चाहिए, तो वो एक अच्छा रहेगा उसको करना। साधना पक्ष की प्लेलिस्ट को पूरा देखना ठीक रहेगा। और इसके अलावा साधनाओं में मैंने जो बताया कि जो दान सूक्त है उसका बहुत महत्व रहता है, एटी टू नंबर का, ये भी इम्पोर्टेंट है। और वीडियो नंबर वैदिक जीवन कैसे जिए, वीडियो नंबर चालीस, और वेद गुरु वीडियो नंबर ट्वेंटी नाइन, ये भी इम्पोर्टेंट है। इन सबों को अपना देखते हुए अपना जो भी साधना समझ में आए उसको अपना दिमाग में रखना चाहिए। और ये जो वैदिक हवन विधि मैंने आपको इस वीडियो में जो बताई उनको करते रहना चाहिए। सपोर्ट में भी करा जा सकता है मतलब, और जब कभी वो मेन विधि नहीं करने का समय हो तो भी करा जा सकता है इसको। लेकिन मतलब यह है कि दिन में प्रत्येक दिन कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। साधकों की ध्यान रखना चाहिए कि जितनी भी उनको विधियाँ मैं इसमें बता रहा हूँ, मतलब इनमें ये नहीं एक मेन सेलेक्ट कर लेना चाहिए, उसके बाद में जो भी ये कम से कम हवनात्मक और छोटी छोटी जितनी विधियाँ हैं इन सबों को करते रहने से बहुत लाभ होता है। जैसे मैंने अमावस्या की बताई, पूर्णमासी की बताई, नक्षत्रों की बताई, और आपको जो ये दैनिक हवन विधियाँ बता रहा हूँ, इसमें भी बहुत सारे वीडियो मैं बनाऊँगा जो कि करते रहना चाहिए। अब एक ही दिन में सारी चीज़ों को कर, कोशिश करने की नहीं करना चाहिए, तो उसको अपना धीमे धीमे करना चाहिए। तो उससे क्या होता है कि जो भी आप मंत्र जब कर लेंगे, सूक्त पाठ कर लेंगे या हवन कर लेंगे, वो हमारे बॉडी के अंदर, हाँ, सूक्ष्म शरीर जो होता है बॉडी के अंदर वाला, उसमें एब्जॉर्ब हो जाता है। तो सूक्ष्म शरीर का जो अंदर से डेवलपमेंट भी उसी हिसाब से होने लग जाता है। साधनाओं का एक बहुत बड़ा रहस्य है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ। तो उससे अंदर जो है, जिसे कहते हैं ना, अपने अंदर पचाने की शक्ति वो कितनी है, वो डेवलप होने लग जाती है। बट उसमें भी रूल वही है कि जो हम खाना खाते हैं तो हम अच्छा ही खाना खाएं ना, हम बुरा खाना क्यों खाएं? गंदा खाना खाएंगे तो हमारा पेट ख़राब हो जाएगा, दिमाग ख़राब हो जाएगा, बीमारी आ जाएगी। तो उसी तरह से भी साधना में भी हमको बहुत ही चूजी एंड सिलेक्टेड होना चाहिए।
तो वही एम से ही मैं सारे वीडियोस अपने इस चैनल में बना भी रहा हूँ और एक एक वीडियो को देखिए, पूरा एक दृष्टिकोण का विकास हो, ज़रूर होगा इसमें। कोई भी वीडियो शुरुआत में जो मैंने बताया थे, तंत्र रहस्य के बारे में बनाया, फिर वेदों के बारे में बताया, फिर और बहुत सारी जो साधना के एस्पेक्ट्स हैं उनको मैं बना भी रहा हूँ। तो उन सबों को देखने से पूरा दिमाग में आएगा कि साधना का क्षेत्र कितना विराट है, कितना बड़ा है और कितना गहरा है। अब अगर इन वीडियोस को देखने से ये लाभ हो सकता है कि समय बहुत बच जाएगा साधकों का, और इधर उधर भटकने की जो उनका है वो सारा समय बच जाएगा और सही उनको क्वालिटी मिल जाएगी। क्योंकि क्वालिटी मैं इधर उधर से कहीं दे भी नहीं रहा हूँ, वो सीधे वेदों से मंत्रों को उठा उठा के दे रहा हूँ, तो उसमें क्वालिटी का कोई मतलब संदेह ही नहीं है कि वो जो क्वालिटी आएगी वो कैसी होगी है। तो ये बातों को ध्यान रखते हुए इन छोटी जो साधनाएं हैं इनको छोटा नहीं समझना है। समय ज़रूर इसमें ज़रूर कम लगता है, लेकिन ये बहुत ही इफेक्टिव साधनाएं हैं। तो Vedic Havan Vidhi नाम के से जो प्लेलिस्ट है उसको देखते रहना है आपने। तो आशा करता हूँ आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।